Welcome back students to my channel. I hope आपने मेरा लास्ट वीडियो देख लिया होगा और आपको उससे फॉर्म्स ऑफ मार्केट इजीली समझ में आ गए होंगे। अब आज का वीडियो हम स्टार्ट करेंगे न्यू चैप्टर से, जो कि है Market Equilibrium. अब ये चैप्टर काफी इंपॉर्टेंट चैप्टर है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। इस चैप्टर से एक क्वेश्चन जरूर जरूर बनता ही है। इस वीडियो में हम एक Market Equilibrium के जस्ट एक इंट्रोडक्शन यहाँ पर करेंगे। उसके बाद हम नेक्स्ट वीडियोस में, आने वाली वीडियोस में इसके जो अलग-अलग ग्राफ्स हैं वो हम देखेंगे। अब ये चैप्टर स्टूडेंट्स इजी है, लेंदी थोड़ा सा सिर्फ ग्राफ के बेसिस पे है, लेकिन इजी बहुत है। और क्योंकि इसमें से मैंने आपको बता दिया क्वेश्चन आता ही आता है, तो एक बहुत ही अच्छा, अ, टॉपिक है आपके पास मार्क्स गेनिंग का। तो मेरी वीडियो में एंड तक बने रहें और अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करें और लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें और भी अपने, अ, फ्रेंड्स और स्टूडेंट्स के साथ में। तो चलिए आज का वीडियो हम शुरू करते हैं। Market Equilibrium होता क्या है? Market Equilibrium वो स्टेट होता है जहां पर क्वांटिटी डिमांडेड और क्वांटिटी सप्लाई जो होती है वो सेम हो जाती है, जहां पर वो एक दूसरे से हमारे जो ग्राफ है उधर इंटरसेक्ट करती है, उस स्टेट को हम बोलते हैं, अ, Market Equilibrium, जहां पर डिमांड और सप्लाई हमारी इक्वल हो जाती है। हो गया हमारे ये इजी। Equilibrium वो वाला स्टेट होता है, मैंने आपको पहले भी बताया है प्रोड्यूसर्स Equilibrium में। Equilibrium वो स्टेट होता है जो कि एक रेस्ट स्टेट होता है, जहां पर हमें ज्यादा फिर हमें मालूम है अब ये वाला स्टेट ऐसा है कि हमें ज्यादा कुछ मेहनत करने की जरूरत नहीं है। ये वाला स्टेट हमने वो अचीव कर लिया है जहां पर अब अपने आप ही चीजें, अ, इस, इस हिसाब से अगर यही सेम, अ, इनपुट्स हम इस्तेमाल करें, यही सेम हम तरीके से, अ, अपना काम करें, तो हमारा जो डिमांड और सप्लाई फोर्सेस है वो यहाँ पर आके इक्वल हो जाएगी। तो इसीलिए इसको स्टेट को रेस्ट स्टेट कहा जाता है और Market Equilibrium जहां पर डिमांड और सप्लाई इंटरसेक्ट करते हैं। Simple. As a state of the market when demand for a commodity is equal to its supply, that is called as market equilibrium. अब हम इसका ग्राफ देख लेते हैं। अ, इसका टेबल है 2 4 6 8 10, मार्केट डिमांड 100 80 60। क्यों? क्योंकि यहाँ पर हमने पहले भी पढ़ा है कि प्राइस अगर बढ़ती है तो डिमांड कम होती है, तो इसलिए मार्केट डिमांड जो है वो जैसे जैसे प्राइस बढ़ रही है वैसे वैसे मार्केट डिमांड हमारी रिड्यूस हो रही है, और, अ, प्राइस और मार्केट सप्लाई हमारी जैसे प्राइस बढ़ रही है उसके साथ साथ मार्केट सप्लाई बढ़ रही है, क्योंकि हम पहले भी पढ़ चुके हैं कि पा-, अ, प्राइस और, अ, सप्लाई में एक पॉजिटिव रिलेशनशिप होता है। प्राइस बढ़ती है तो सप्लाई भी बढ़ती है। क्यों? क्योंकि प्राइस बढ़ रही है, सप्लायर का प्रॉफिट बढ़ रहा है, तो वो कोशिश करेगा ज़्यादा से ज़्यादा सेल आउट करने के लिए, क्योंकि उसको प्रॉफिट कमाना है एट the end. तो इसीलिए जब प्राइस बढ़ती है तो हमारी सप्लाई भी इंक्रीज होती है। अब यहाँ पर मार्केट जो Equilibrium वाली स्टेट होगी वो ये वाली हो जाएगी, जहां पर मार्केट डिमांड और मार्केट सप्लाई जो है वो इक्वल हो चुकी है, जो कि है यहाँ पर 60 वाला, कि हमारा जब प्राइस 6 था तो मार्केट डिमांड भी 60 है और मार्केट सप्लाई भी हमारी 60 है, तो ये हो जाएगा Equilibrium स्टेट।
जो यहाँ वाला जो पार्ट होगा वो हो जाएगा excess demand का, और जो इधर वाला पार्ट है वो हो जाएगा excess supply का। अब इसी टेबल को हम ग्राफ में समझ लेते हैं। बन जाएगा इस तरीके से graph simple, Y X price output, ठीक है। अब यहाँ पर प्राइस सिक्स है यहाँ पर, ठीक है, और यहाँ पर हमारा प्राइस जो है हमारी सिक्स है, तो जो हमें Equilibrium मिल रहा है उस वाले पॉइंट को, उस वाली जगह को, वहाँ पर जो सप्लाई और डिमांड होती है उसको हम बोल देते हैं equilibrium supply and equilibrium quantity demanded, ठीक है। तो अब ये वाला जो स्टेज है वो हो जाएगा excess supply और ये वाला स्टेज जो हो जाएगा वो हो जाएगा excess demand. तो जब आप एग्जाम में आपसे पूछा जाएगा what is market equilibrium, तो आप मीनिंग बता देंगे, टेबल बता देंगे, ग्राफ बता देंगे और इसी तरीके से उसको लेबल करेंगे कि यहाँ पे Equilibrium है, यहाँ पे excess supply है, यहाँ पे excess demand है, इस तरीके से, ठीक है। तो ये काफी इजी टॉपिक है और आपके लिए, और यहाँ पर आप इस तरीके से बहुत ही प्रेजेंटेबल आंसर यहाँ पर आप बता सकते हैं एग्जामिनर को। स्टूडेंट्स, अभी हमने देखा उसमें ये आंसर हम तब लिखेंगे जब हमें कम मार्क्स में हमें क्वेश्चन पूछा जा रहा है, लेकिन अगर इसी जगह हमें ज़्यादा मार्क्स में यही सेम क्वेश्चन पूछा जाता है तो हमें इसे इलेबोरेट करना है, तो हम ऐसे ही कुछ भी लिख के नहीं इलेबोरेट करेंगे, हम इसको स्मार्टली इलेबोरेट करेंगे। तो उसमें हम क्या करेंगे, excess demand और excess supply को हम अलग-अलग करके हम इसमें समझा सकते हैं। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं excess demand क्या होता है। Excess demand वो वाली सिचुएशन होती है जहां पे क्वांटिटी डिमांडेड ज़्यादा होती है क्वांटिटी सप्लाइड से। क्वांटिटी डिमांडेड जो डिमांड होती है मार्केट में वो ज़्यादा होती है क्वांटिटी सप्लाइड से। तो ऐसा कौन कौन सी सिचुएशन में होता है, जब प्राइस जो होता है उसी प्रोडक्ट का वो कम होता है, ठीक है। तो हम इस यहाँ पर इस तरीके से प्राइस आ गया, मार्केट डिमांड आ गया और सेम वही वाला कर्व आ जाएगा जो अभी हमने, अ, Market Equilibrium में पढ़ा था। अब ये वाली सिचुएशन में क्या होता है, P से P1 यानी ये वाला सिचुएशन जब हमारी प्राइस कम है तो हमारा जो डिमांड होगा वो, ये डिमांड जो होगी वो हो जाएगी हमारी ज्यादा, ठीक है, Q1 हो जाएगी। तो ये वाली जो सिचुएशन होती है यहां पर ये हो जाती है जो क्वांटिटी सप्लाइड है, क्वांटिटी सप्लाइड ये वाली यहां से यहां तक हो जाती है, ठीक है, और यहां से यहां तक वाली हो जाएगी क्वांटिटी डिमांडेड। तो ये वाली यहां से यहां तक ये कहलाएगी हमारी excess demand, ठीक है। तो ये यहां से यहां तक जो सिचुएशन है उसको हम बोल जाए, बोल देंगे excess demand.
ये हो गया Equilibrium, ठीक है। तो अब इस सिचुएशन में चीजें कैसे रिएक्ट करती है, कैसे रिस्पॉन्स करती है, तो आप किस तरीके से आंसर इसको लिखेंगे। सबसे पहले तो excess demand समझा देंगे, excess demand कौन सी सिचुएशन होती है वो बता देंगे, टेबल लिख देंगे, टेबल के बाद ग्राफ बना देंगे, फिर इसकी प्रॉपर्टीज बोल लीजिए, फीचर्स बोल लीजिए, या यहाँ पर किस तरीके से चीजें रिएक्ट होगी वो कैसे हम एक्सप्लेन करेंगे। सबसे पहले तो आप बता दोगे कि क्यू से Q1 जो हो रहा है, क्यू से Q1 जो हो रहा है वो हमें दिखा रहा है कि यहाँ पर जो क्वांटिटी है, क्वांटिटी डिमांडेड है वो हमारी बढ़ के आ रही है, ठीक है। क्वांटिटी डिमांडेड जो इंक्रीज हो रही है वो Q1 हमारा बताता है। फिर सेकंड हो जाएगा क्योंकि अब यहाँ पर प्राइस कम है, ठीक है, प्राइस कम है तो यानी जो बायर है वो ज़्यादा इसकी डिमांड कर रहा है, आपस में बायर्स में कंपटीशन हो जाता है यहाँ पर कि मैं खरीदूंगा कि मैं खरीदूंगा। अब उसके चक्कर में क्या है, बायर खरीदने के कंपटीशन के चक्कर में ज़्यादा प्राइस में भी खरीदने को उसको तैयार हो जाता है। तो अब यहाँ पर जो सप्लायर होता है वो इस सिचुएशन का फ़ायदा उठाता है, तो वो क्या करता है, प्राइस बढ़ा देता है कि चलो अच्छा है डिमांड ज़्यादा हो रही है तो प्राइस बढ़ा देते हैं, ऑन करते हैं ना रेवेन्यू ज़्यादा से ज़्यादा। तो जैसे ही हमारी प्राइस बढ़ेगी तो हमारी सप्लाई भी बढ़ जाएगी। सप्लाई क्यों बढ़ती है प्राइस के संग वो हम ऑलरेडी जान चुके हैं। तो जैसे ही प्राइस बढ़ाएगा सप्लायर वैसे ही, वैसे ही हमारी सप्लाई भी बढ़ जाएगी और वो तो वो प्राइस बढ़ते बढ़ते ऐसी सिचुएशन पे पहुंच जाएगा जहां पर हमें Equilibrium मिल जाएगा। मतलब जहां पर जैसे ही हमारी प्राइस बढ़ना शुरू होगी, सपोज प्राइस यहाँ आ गई, तो जैसे ही प्राइस हमारी बढ़ना शुरू होती है हमारा डिमांड कम होता जा रहा है, यहाँ पे भी हमारी प्राइस बढ़ी, वैसे ही यहाँ पर भी हमारा excess demand कम हो गया। फिर जैसे ही यहाँ पर आई हमारा excess demand कम होके ऐसी सिचुएशन पे आ गया जहाँ पे हमारी डिमांड और सप्लाई जो है वो बराबर हो जाती है, यानी हमें Equilibrium स्टेट मिल जाती है। तो इस तरीके से जो सप्लायर है वो, अ, हम, हमारी जो excess demand की जो सिचुएशन है उसको करेक्ट करते हैं, उसको रेक्टिफाई किस तरीके से करते हैं आप यहाँ पर इस तरीके से उसकी प्रॉपर्टी समझा देंगे। तो आप यहाँ पे कैसे दिखा देंगे कि यहाँ से इस तरीके से मूवमेंट चालू होता है, तो जो कि जब यहाँ से ये मूवमेंट इस तरीके से अपवर्ड की तरफ जाता है तो हमारी जो डिमांड है वो धीरे-धीरे करके कम हो जाती है, प्राइस हमारी बढ़ने लग जाती है। तो यहाँ पर आके हमें जो जैसे जैसे ये excess demand यहाँ था, फिर ये excess demand यहाँ हुआ, फिर ये यहाँ हुआ और फिर फाइनली वो इधर जाके Equilibrium पॉइंट पे हमारा मीट आउट हो जाता है। अब हम फटाफट से excess supply की भी सिचुएशन देख लेते हैं। Excess supply कौन सा वाला स्टेज होता है जहां पर क्वांटिटी सप्लाइड जो होती है वो क्वांटिटी डिमांड से ज्यादा होती है। ऑब्वियस है excess supply है तो सप्लाई ज्यादा हो जाएगी, तो जहां पर क्वांटिटी सप्लाइड जो होती है वो क्वांटिटी डिमांडेड से ज्यादा होती है। तो अब इधर यहाँ पर दिखा देंगे प्राइस 2 4 6 8 10 और मार्केट सप्लाई जो कि हमने पहले भी इसमें Market Equilibrium के जो, अ, ग्राफ, अ, टेबल में इस्तेमाल किया था वो वाला आ जाएगा और ये ग्राफ आ जाएगा Market Equilibrium वाला। अब ये वाली सिचुएशन कौन सी कहलाती है जहां पर हमारी प्राइस बढ़ रही है, तो ये P से P1 यहाँ पर आ गई, ठीक है, तो ये यहाँ आकर हमारी जो क्वांटिटी सप्लाइड है वो Q से Q1 हो गई। ये हो गई क्वांटिटी सप्लाइड जो है वो हमारी हो गई Q से Q1, ठीक है। तो ये वाला जो सिचुएशन हो जाएगी ये हो जाएगी हमारी क्वांटिटी डिमांडेड, और यहाँ से यहाँ तक वाली ये हो जाएगी क्वांटिटी सप्लाइड वाली। तो ये जो है वो कहलाई जाएगी excess supply. अब स्टूडेंट्स इसी तरीके से आपको अपने एग्जाम में भी इसी तरीके से आप लेबलिंग करेंगे। जैसे जैसे एक एक्स्ट्रा हमें जहां पे मार्क्स मिल जाए वो करो ना, वो काम अच्छा है। हम मार्क्स के लिए ही तो पढ़ रहे हैं, मार्क्स के लिए ही तो हम यहाँ पर एग्जाम देंगे, अच्छा परफॉर्म करेंगे तभी तो हमें मार्क्स मिलेंगे। तो ये कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो आप दिखाओगे तो कहीं ना कहीं आपके एग्जामिनर को देख के ही समझ में आ जाएगा कि हाँ बच्चे को बहुत अच्छे से ये कंसेप्ट पता है। तो ये छोटे-छोटे ये लेबलिंग है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता, आप ही का डायग्राम और अच्छे से निखर के आएगा। तो इस तरीके से आप ये बताना कि ये excess supply है, कि यहाँ से यहाँ तक क्वांटिटी सप्लाइड है, यहाँ से यहाँ तक क्वांटिटी डिमांडेड है, तो ये चीज़ बताना है आपको, ठीक है। तो ये वाला सिचुएशन, ये वाला जो पार्ट होगा यहाँ से यहाँ तक का, ये excess supply कहलाएगा। अब ये तो हमने समझ लिया excess supply यहाँ पे आ जाती है। अब इस पे चीजें कैसे रिएक्ट करती हैं या किस तरीके से इसको करेक्ट किया जाता है excess supply वाली सिचुएशन को। अब ये जस्ट इसका उल्टा हो जाएगा excess demand वाली की तरह, ठीक है। क्वांटिटी जो Q1 है वो हमें दिखा रही है क्वांटिटी सप्लाइड जहां पर इंक्रीज हुई है, वो हमारी जो Q1 था ये वाला जो पार्ट था वो ये हमें दिखा रहा है जो हमारी क्वांटिटी सप्लाइड इंक्रीज हुई है वो, ठीक है। सेकंड हो जाएगा, अब यहाँ पर क्या था क्वांटिटी डिमांड में हमारी बायर्स का कंपटीशन था कि कौन कम प्राइस में ज्यादा क्वांटिटी लेके जाएगा। अब यहाँ पर क्या होता है, सेलर्स में कंपटीशन हो जाता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर प्राइस तो हमने ज्यादा कर दिया लेकिन डिमांड नहीं है, तो अब वो सेलर्स आपस में सोचते हैं, कुछ ना कुछ टैक्टिक्स दिखाते हैं कि किस तरीके से हम अपनी सेल बढ़ाएं, तो वो इसलिए अब सेलर्स में कंपटीशन हो जाता है। तो जैसे ही सेलर में कंपटीशन होता है तो वो क्या करते हैं, क्योंकि अब उनका माल तो बिक रहा ही नहीं, बिक रहा ही नहीं है, तो वो क्या करेंगे, प्राइस कम कर देंगे। जैसे ही वो प्राइस कम करते हैं डिमांड हमारी बढ़ना शुरू हो जाती है, जहां पे वो इस तरीके से बढ़ती है हमारी डिमांड कि वो फिर लास्ट में Equilibrium पॉइंट पर आ जाती है। कैसे, यहाँ पर थी हमारी प्राइस, ठीक है, तो वो इस तरीके से धीरे धीरे करके हमारी प्राइस डिमांड तो बढ़ना शुरू करेगी, हमारी डिमांड जो है वो बढ़ना शुरू करेगी और जो सप्लाई है वो हमारी घटना शुरू करेगी, तो फिर वो यहाँ आके यानी Equilibrium पॉइंट पे आके मीट करेंगे। तो इस तरीके से जो है excess supply वाली जो कंडीशन है उसको रेक्टिफाई किया जाता है। जैसे कि यहाँ पर प्राइस जाता थी तो हमारी सप्लाई यहाँ पर ज़्यादा थी। फिर जैसे जैसे प्राइस कम होती गई हमारी सप्लाई भी कम होती गई और जैसे ही हमारी प्राइस यहाँ पर आ गई डिमांड से वो इंटरसेक्ट कर गई, यानी हमें अपना Equilibrium पॉइंट जो है वो मीट आउट हो जाता है। तो इस तरीके से यहाँ पर ये वाली सिचुएशन से इन प्रॉपर्टीज़ के थ्रू हमारी जो है excess supply वाली जो सिचुएशन है वो कंट्रोल में आती है और Market Equilibrium अचीव किया जाता है। तो I hope students आपको दोनों ही excess demand और excess supply वाले जो पॉइंट है वो अच्छी तरीके से समझ में आ गए होंगे। तो स्टूडेंट्स आज की वीडियो को हम यहीं ख़त्म करेंगे, ज़्यादा इसको लंबा ना खींचते हुए। अब हम देख लेते हैं इसकी क्विक समरी। आज की वीडियो में हमने क्या पढ़ा, हमने देखा कि what is market equilibrium और excess demand क्या होता है और excess supply क्या होता है, उसको करेक्ट किस तरीके से सेलर करता है। तो ये हमने प्रॉपर्टीज़ में उसके excess demand और excess supply के प्रॉपर्टीज़ में हमने जान लिया। तो स्टूडेंट्स I hope आपको ये Market Equilibrium का टॉपिक अच्छे से इजीली समझ में आ गया होगा। अब हम मिलेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें मैं आपको बताऊंगी कि जो इफेक्ट्स होते हैं excess demand के या शिफ्ट्स जो होते हैं डिमांड और सप्लाई कर्व में, उसके क्या इफेक्ट होते हैं और उसको किस तरीके से करेक्ट करा जाता है। तो अब हम मिलेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक मेरी वीडियो को देखते रहें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और अगर आप चैनल अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको प्लीज़ सब्सक्राइब करें और मेरे चैनल को इसी तरीके से ग्रो करने में मेरी हेल्प करें। Thank you.